हेलो खमाखड़ी हुक्म, क्या आपको पता है जब मैंने कढ़ाई में तेल डाला, राई डाली, राई डालने के बाद में मैंने जीरा डाल दिया, जीरा डालने के बाद में मैंने लहसुन और अदरक का पेस्ट डाल दिया और जब वो फ्राई हो गया तो उसके बाद मैंने हरी मिर्च डाल दी। हरी मिर्च डालने के बाद में मैंने प्याज डाल दिए। प्याज को भी हम फ्राई कर लेंगे जब तक वो थोड़े से ब्राउन ना हो जाए। उसके बाद मैंने क्या किया, मटर डाल दिए, एक कटोरी मटर डाल दिए। उसके बाद मैंने एक कटा हुआ टमाटर डाला है। एक कटा हुआ टमाटर डालने के बाद में मैंने सारे जो मसाले होते हैं, हल्दी, मिर्च, धनिया, नमक, ये सब कुछ डाल दिया है। उसके बाद में हमने इसको मिक्स कर लिया है मसाले को सारे को, और इसको हमने सिर्फ दो मिनट के लिए ढककर रख दिया है ताकि मटर सॉफ्ट हो जाए और टमाटर भी सॉफ्ट हो जाए। उसके बाद मैंने हरे हरा ये मेथी डाल दी है कटी हुई और इसको मिक्स कर लिए। इसको मिक्स करने के बाद में हम इसको दो मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। उसके बाद हम उसमें उबले हुए चावल डाल देंगे। आप रात के बचे हुए चावल भी इसमें डाल सकते हैं। अब भी अब हम इसको सारे मसाले को और चावल को मिक्स कर लेंगे, मेथी के मसाले को। अब मिक्स करने के बाद में इसको धीरे धीरे हमें मिक्स करना है ताकि ये मसाला हर एक चावल के अंदर चिपक जाए। उसके बाद में हमने इसमें चाट मसाला डाला है। हम इसके अंदर नींबू भी छिड़क सकते हैं ताकि हमें और भी ज़्यादा चटपटा खट्टा मीठा खाना हो तो। अब आपके ये Methi Rice बिल्कुल तैयार है। हम इसमें कटा हुआ हरा धनिया डाला है, आप कटा हुआ प्याज भी इसके ऊपर डाल सकते हैं। और अब हमारे ये Methi Rice बिल्कुल तैयार और ये इतने टेस्टी हैं कि खाने में मज़ा ही आ गया और ये इस प्रकार बन गए।